नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं 30 CURRENT AFFAIRS के MCQ QUESTIONS और ये टेस्ट हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो पूरे वीडियो जरूर देखिएगा। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 7 मिनट का होगा और आपके सारे QUESTIONS बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, एशियाई आपदा तैयारी केंद्र की अध्यक्षता किस देश ने संभाली थी? तो एशियाई आपदा तैयारी केंद्र की अध्यक्षता हमारे देश भारत ने संभाली थी। यहां पर सही उत्तर हो जाएगा भारत, ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अध्यक्षता संभाली थी इसलिए पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, किस राज्य के मोईदम्स को सांस्कृतिक श्रेणी में 43वां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल का दर्जा प्राप्त हुआ है? कौन से राज्य के मोईदम्स को सांस्कृतिक श्रेणी में 43वां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल का दर्जा प्राप्त हुआ है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, असम राज्य प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, नीति आयोग की 9वीं शासी परिषद बैठक की अध्यक्षता किसने की है? तो नीति आयोग की 9वीं शासी परिषद बैठक की अध्यक्षता भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने की है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, भारत और किस देश ने सांस्कृतिक संपत्ति समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? भारत और कौन से देश ने सांस्कृतिक संपत्ति समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारत और अमेरिका ने सांस्कृतिक संपत्ति समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। अगला प्रश्न है, भारत की पहली एकीकृत कृषि निर्यात सेवा किस बंदरगाह से शुरू की जाएगी? भारत की पहली एकीकृत कृषि निर्यात निर्यात सेवा किस बंदरगाह से शुरू की जाएगी? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह से एकीकृत कृषि निर्यात सेवा भारत की शुरू की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैक्षणिक वर्ष 2025-26 में कौन सा आईआईटी संस्थान 4 वर्षीय स्नातक कार्यक्रम बीटेक इन डिजाइन की शुरुआत करेगा? तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपके पास ये चार ऑप्शन है, तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा आईआईटी संस्थान आईआईटी दिल्ली इसकी शुरुआत करेगा। राइट आंसर हो जाएगा बीटेक इन डिजाइन की शुरुआत करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के 500वें सामुदायिक रेडियो स्टेशन अपना रेडियो 90.0 एफएम का उद्घाटन किसने किया है? आपके पास यहां पर चार ऑप्शन भी हैं, इन ऑप्शन में से सही उत्तर किस, किस क्या हो जाएगा? तो भारत के 500वें सामुदायिक रेडियो स्टेशन अपना रेडियो 90.0 एफएम का उद्घाटन किया है अश्विनी वैष्णव जी ने। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास खान क्वेस्ट का आयोजन कहां पर किया जाएगा? बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास खान क्वेस्ट का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो ये आयोजन उलान बटोर में किया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मॉडल कौशल ऋण योजना का शुभारंभ किसने किया है? मॉडल कौशल ऋण योजना का शुभारंभ किसने किया है? तो Jayant Chaudhary ji, option number B प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। मॉडल कौशल ऋण योजना का शुभारंभ जयंत चौधरी जी ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस्पात आयात निगरानी प्रणाली 2.0 पोर्टल किसने लॉन्च किया है? इस्पात आयात निगरानी प्रणाली 2.0 पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा एच डी कुमार स्वामी जी ने यह पोर्टल लॉन्च किया है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 की रैंकिंग में किस देश को शीर्ष स्थान मिला है? तो हेनले की पासपोर्ट इंडेक्स 2024 की रैंकिंग में शीर्ष स्थान मिला है सिंगापुर के लिए। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी डॉट ने cell free six G access point के विकास के लिए किस आईआईटी किस विकास के लिए आईआईटी रुड़की और किस संस्थान के साथ में समझौता किया है? तो आईआईटी रुड़की और आईआईटी मंडी के साथ में समझौता किया है। राइट आंसर हो जाएगा cell free six G access point के विकास के लिए। अगला क्वेश्चन है, किस संगठन ने दूसरे चरण की बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? यहां पर आपको बताना है वह कौन सा संगठन है जिसने बैलिस्टिक मिसाइल की रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है दूसरे चरण का। तो राइट आंसर हो जाएगा रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने इसका प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सदस्य के रूप में किसे दोबारा चुना गया है? तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सदस्य के रूप में नीता अंबानी को दोबारा चुना गया है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर नीता अंबानी जी। अगला प्रश्न आपके सामने है, पेरिस के ग्रेविन म्यूजियम ने किस बॉलीवुड के अभिनेता के सम्मान में गोल्डन कॉइन जारी किया है? तो पेरिस के ग्रेविन म्यूजियम ने बॉलीवुड अभिनेता जिसके सम्मान में ये गोल्डन कॉइन जारी किया है, इनका नाम है Shahrukh Khan. Option number B प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के सबसे युवा अध्यक्ष कौन बने हैं? मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के सबसे युवा अध्यक्ष कौन बने हैं? तो Ajinkya Naik, option number right answer हो जाएगा डी, मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन के सबसे युवा अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृति मंत्रालय ने किस प्रसिद्ध सिने गायक की सौवीं जयंती के अवसर पर स्मारक डाक टिकट जारी किया है? तो सौवीं जयंती है ये मुकेश जी की, जिनके स्मारक डाक टिकट जारी किए हैं संस्कृति मंत्रालय ने। अगला क्वेश्चन है, किस देश के विदेशी किस देश के विदेश मंत्री डेविड लैमी भारत की दो दिवसीय आधिकारिक यात्रा पर आए हैं? तो यहां पर आपके सामने ऑप्शन है और ये है ब्रिटेन के विदेश मंत्री जो भारत की आधिकारिक दो दिवसीय यात्रा पर आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के दक्षिणी गेज गोफा जिले में घातक भूस्खलन आया है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो दक्षिणी गेज गोफा जिला जो कि है इथोपिया का, यहां पर भूस्खलन सामने आया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय द्वारा ग्रामोदय संकल्प पत्रिका के आगामी अंक के लिए लेख और सफलता की कहानियों को आमंत्रण किया गया है? तो मंत्रालय जो है यह है पंचायती राज मंत्रालय। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पंचायती राज मंत्रालय की द्वारा ग्रामोदय संकल्प पत्रिका के आगामी अंक के लिए लेख और सफलता की कहानियों का आमंत्रण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के कार्यकारी बोर्ड ने किस भारतीय खिलाड़ी को ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की है? तो ओलंपिक ऑर्डर सम्मान से सम्मानित होंगे ऑप्शन नंबर राइट आंसर हो जाएगा अभिनव बिंद्रा जी, सही उत्तर है। ICC world test championship ranking में किस टीम को छठा स्थान मिला है? तो आईआईसी, आईआईसी, आईसीसी माफ करिएगा, ICC world test championship ranking में इंग्लैंड टीम को राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इंग्लैंड टीम को यह छठा स्थान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग और किस संगठन ने नवाचार और बौद्धिक संपदा को बढ़ावा देने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नीति आयोग और विश्व बौद्धिक संपदा संगठन ने ये समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक सर्वेक्षण में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो आर्थिक सर्वेक्षण में भारत की जीडीपी वृद्धि दर जो है 6.5 से 7 प्रतिशत तक रहने का अनुमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दसवें अफ्रीकी देश के रूप में संयुक्त राष्ट्र जल कन्वेंशन के कौन सा देश शामिल हुआ है? तो दसवें अफ्रीकी देश के रूप में संयुक्त राष्ट्र जल कन्वेंशन में आइवरी कोस्ट शामिल हुआ है। राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, अंतर्राष्ट्रीय गणित ओलंपियाड में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो अंतर्राष्ट्रीय गणित ओलंपियाड में भारत को चौथा स्थान मिला है। अगला प्रश्न आपके सामने है, ग्रीष्मकालीन एथलेटिक्स प्रतियोगिता में महिलाओं की 200 मीटर स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा 200 मीटर की स्पर्धा में स्वर्ण पदक जो है किरण पहल जी ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओमन चांडी लोक सेवक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ओमन चांडी लोक से, अ, ओमन चांडी ये लोक सेवक पुरस्कार से राहुल गांधी जी को सम्मानित किया गया है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बीसीसीआई ने आगामी पेरिस ओलंपिक के लिए भारत के ओलंपिक संघ को कितने करोड़ रुपए धनराशि देने की बात कही है? तो भारत के ओलंपिक संघ को 8.5 करोड़ की धनराशि देने की बात कही है। राजीव गांधी सिविल्स अब अभय हस्तम योजना का शुभारंभ किस राज्य में किया गया? तो सिविल्स अभय हस्तम योजना का शुभारंभ यह तेलंगाना राज्य में किया गया। योजना है, इंपॉर्टेंट है, याद करिएगा, योजनाएं पूछी जाती हैं। तो दोस्तों ये था आपका आज का क्वेश्चन सेट पेपर। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें और कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।